तो हाई फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल Gtech pro hindi में। और आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि मैं आपके लिए एक बहुत ही अच्छा oxygenos वाला थीम जो है लेके आया हूँ। और ये सिर्फ और सिर्फ उन devices पे काम करेगा जो कि Miui 12 या फिर ट्वेल्व के कोई वर्जन पे काम कर रहे हैं, ठीक है, वर्क कर रहे हैं, ठीक है, रन कर रहे हैं, उनके थीम स्टोर पे ये जो है ऐप अवेलेबल होगा। लेकिन अभी तक मेरे को कोई कंफर्मेशन नहीं है कि Miui 11 और 10 वाले devices के लिए भी ये जो है थीम अवेलेबल है या नहीं, ठीक है। तो अभी मैं आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, डायरेक्टली हम अभी थीम स्टोर पे जाएंगे और थीम स्टोर पे जाने के बाद आपको सिर्फ इतना सर्च करना है oxygenos, ठीक है, और यही थीम आपको डाउनलोड करना है। आप थीम अच्छे से देख लीजिए, यही थीम आपको डाउनलोड करना है। इनका designer का नाम है या फिर डेवलपर का नाम है Dio_s, ठीक है। ये 33.7 MB का थीम है, बहुत ही लाइट थीम है, ठीक है। और मेरे को एक मतलब सच बात बताऊं, मेरे को one of the besttheme ये जो है लगा, ठीक है। थीम स्टोर पे one of the besttheme ये जो है। अभी हम डायरेक्टली कंट्रोल सेंटर पे जाते हैं और मैं डायरेक्टली फीचर्स बताऊंगा, आपका टाइम इतना वेस्ट नहीं करूंगा। आप देख सकते हैं कंट्रोल सेंटर में कितना अच्छा जो है लुक जो है लग रहा है और मतलब एनिमेशन से लेके टोगल्स से लेके आइकन सब कुछ जो है अच्छा लग रहा है मेरे को। और मिनिमलिस्टिक जो लुक हम बोलते हैं ना, वही दिया गया है और प्योर oxygenos का फील जो है देने की कोशिश की गई है। और आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन टोगल जो है देख रहे हैं कि कितना अच्छा बैकग्राउंड ब्लर जो है हमको मिल जाता है और जो है क्लियर ऑल का जो आइकन है या फिर टोगल है वो बहुत ही अच्छा जो है दिया गया है। और अगर अभी हम वॉल्यूम टोगल्स की बात करें तो वॉल्यूम टोगल्स तो वैसे ही है, लेकिन इसमें थोड़ा सा मॉडिफिकेशन जो है किया गया है, ज़्यादा कुछ मॉडिफिकेशन नहीं किया गया है। और एनिमेशन जो है इतना फास्ट और स्मूथ है, ट्रांजिशन बहुत ही फास्ट और स्मूथ है। आप देख सकते हैं कि जो आ, हमारा रिसेंट्स मेन्यू जो है आप देख सकते हैं इतना मतलब क्लीन किया गया है इसको, मेरे को बहुत ही अच्छा इसका लुक लगा। और सेटिंग्स पे जाएंगे, सेटिंग्स का आप लुक लुक देख सकते हैं, पूरा फॉन्ट से लेके टेक्स्ट सब कुछ जो है चेंजेस किया गया है। और इसका लुक एंड फील भी आप देख सकते हैं पूरा oxygenos जैसा आ रहा है। आप अबाउट फ़ोन पे देख सकते हैं oxygenos जैसा आ रहा है। और अपडेटर ऐप पे आप अगर जाएंगे पूरा oxygenos का जो है <laughs> लुक एंड फील जो है दिया गया है। मेरे को बहुत ही अच्छा चीज़ लगा। हालांकि जो ही जो जो डेवलपर है, ठीक है, बहुत ही अच्छा काम किए हैं। मेरे को इतना कुछ लैग जो है देखने को नहीं मिला है। आप एनिमेशन भी देख सकते हैं इधर, सर्च बार का एनिमेशन मेरे को बहुत ही अच्छा लगा। और ट्रांजिशन की बात करूँ तो एक ऐप से अगर अदर ऐप्स आप जाते हैं बहुत ही स्मूथ ट्रांजिशन है, ठीक है। वेरेस मेरे को डिफ़ॉल्ट थीम में थोड़ा लैग लग रहा था। तो ये थीम तो मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा थीम है, आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। और अगर आप जो ऊपर जो नोटिफिकेशन सेट्स होता है, ठीक है, या फिर नोटिफिकेशन जो बैटरी है आइकॉन, नेटवर्क आइकॉन, वो सब कुछ जो है चेंजेस किया गया है और बहुत ही प्यूरिफाइड किया गया है। तो अगर लॉक स्क्रीन की बात करूँ, लॉक स्क्रीन में कुछ इतना ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं है, सिर्फ वॉलपेपर जो है बाय डिफ़ॉल्ट जो है oxygen ओएस का जो वॉलपेपर हमको मिल जाता है वही जो है दिया गया है। तो एट लास्ट होम स्क्रीन की बात करूँ तो होम स्क्रीन आप खुद ही देख सकते हैं, मैं इतना टाइम आपका वेस्ट नहीं करूँगा, मैं जस्ट बोलूँगा कि आप जस्ट जाइए थीम स्टोर पे और इसको मतलब डाउनलोड करके ट्राई कीजिए, ठीक है। आप जानते हैं one of the purest form of Android जो है oxygen ओएस है और उसका पूरा लुक एंड फील जो है दिया गया है इस थीम पे। बाकी आपको मतलब अगर बहुत ही अच्छा फर्स्ट ट्रांजिशन चाहिए आपको सेटिंग्स पे जाना है, अबाउट फ़ोन पे जाना है और उसमें जो आपका oxygen ओएस जो लिखा गया होगा उस पर टैप कीजिए, आपका डेवलपर ऑप्शन जो है ऑन हो जाएगा। फिर डेवलपर ऑप्शन सर्च कीजिए, ठीक है। तो डेवलपर ऑप्शन सर्च करने के बाद डेवलपर ऑप्शन पे जाइए, उसके बाद हमको नीचे स्क्रॉल करते जाना है और इधर आपको एक जो है तीन ऐसे एनिमेशन का स्पीड जो है देखने को मिलेगा। उसको सब बाय डिफ़ॉल्ट वन एक्स पे होगा, आपको ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स या फिर पॉइंट फाइव एक्स पे जो है सिलेक्ट कर लेना है और आप देखेंगे आपका जो है थीम बहुत ही अच्छा जो है फर्स्ट हो जाएगा, ठीक है। तो और ज़्यादा एलाबोरेटली मैं जाना नहीं चाहता हूँ थीम के ऊपर क्योंकि इतना बड़ा वीडियो थीम के लिए बनाना अच्छा नहीं है, ठीक है। तो आप जल्दी जाइए थीम स्टोर पे जाइए, इसको डाउनलोड करके ट्राई कीजिए और ख़ुद देखिए कितना अच्छा जो है ये आपको फील देगा अपने Xiaomi फ़ोन। एंड और एक चीज़, ठीक है, happy new year to all. जैसे कि ये हमारा नया साल का एक फर्स्ट वीडियो है, तो आपको अपना रेस्पॉन्स जो है दिखाना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और मेरे चैनल को जो है सब्सक्राइब करना है और आपका लव एंड सपोर्ट जैसे आप बना रहे हैं, ठीक है। Thanks for watching this video.